नमस्कार, Money9 की खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ संदीप ग्रोवर। चुनाव के नतीजे आ चुके हैं, नई सरकार भी बन चुकी है, पोर्टफोलियोज का आवंटन भी हो चुका है और बाजार में जो चुनाव के नतीजों के बाद एक जो अनिश्चितता बनी थी, जो गिरावट आई थी, वो गिरावट का दौर भी खत्म हो चुका है। बाजार फिर से रिकॉर्ड हाइस के करीब कारोबार कर रहा है। अब बड़ा सवाल यहाँ पे ये है कि ब्रोकर्स क्या राय दे रहे हैं, कहाँ पे निवेश करने की वो रणनीति अपना रहे हैं, किन सेक्टर्स को फायदा होगा, जो नई सरकार बनी है वो क्या नीतियां ला सकती है, क्या पॉलिसी कंटिन्यूशन जारी रहेगा। तो ब्रोकर्स अब किस सेक्टर्स पे, किन शेयरों पे खरीदारी करने की या निवेश करने की राय दे रहे हैं, चलिए उसके ऊपर फोकस करते हैं। ऑयल एंड गैस सेक्टर के ऊपर बड़ा तवज्जो है ब्रोकर्स का। सबसे पहले CLSA की बात करते हैं, जिन्होंने ऑयल एंड गैस सेक्टर के ऊपर एक रिपोर्ट निकाली है। उनका फोकस एलएनजी की जो स्पॉट कीमतें हैं बढ़ रही हैं उसके ऊपर फोकस है। उनका कहना है कि जो स्पॉट में कीमतें बढ़ रही हैं उससे खास तौर पे GAIL को, GSPL को और जो पीएनजी कंपनियां हैं यानी कि जो पाइप नेचुरल गैस कंपनियां हैं उनको कहीं ना कहीं फायदा होता हुआ दिखेगा। मई महीने के जो आंकड़े आए हैं उसके मुताबिक सीएनजी की जो सेल्स ग्रोथ है उसमें दिल्ली में ड्रॉप देखने को मिला है, सेल्स ग्रोथ कम होती हुई दिखी है, लेकिन गुजरात और मुंबई के इलाके ऐसे हैं जहां पे ग्रोथ अभी भी जारी है। तो इस पूरे स्पेस में यानी कि जो पीएनजी कंपनियां हैं, जो पाइप नेचुरल गैस के कारोबार में हैं, उसमें CLSA का मानना है कि MGL और आईजीएल ये दो ऐसी कंपनियां हैं जो कि उनकी पसंदीदा हैं, यहां पे आप निवेश करके चल सकते हैं। इसी सेक्टर की बात करें तो GAIL के ऊपर आज एक यूबीएस की रिपोर्ट भी आई है जिसमें उन्होंने खरीदारी करने की सलाह दी है और लक्ष्य दिया है दो सौ पचास रुपए का। उनका कहना है कि एफ वाई थर्टी वन यानी कि वित्त वर्ष दो हज़ार इकतीस तक इनका जो साठ हजार करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है वो पूरा होता हुआ दिखेगा। हालांकि उसके लिए बोर्ड से मंजूरी आना अभी बाकी है, लेकिन ये कंपनी अपना जो फीड स्टॉक है उसमें बड़ा बदलाव करती हुई दिख रही है। इथेन के ऊपर फोकस चल रहा है इनका। रिलायंस जैसी कंपनी जो दिग्गज हैं वो दो हज़ार सत्रह से इसके ऊपर पहले से काम कर रही हैं। अब ये कंपनी भी अपने फीड स्टॉक में कहीं ना कहीं बदलाव कर रही है जो कि इनके लिए काफ़ी बड़ा फायदेमंद होगा, क्योंकि ये डाइवर्सिफाई कर रहे हैं अपने फीड स्टॉक, जो कि इनके लिए आने वाले समय में एक पॉजिटिव के तौर पे देखा जा सकता है। पेटकेम पे भी ये कंपनी बड़े निवेश कर रही है और दो हज़ार पच्चीस के अंत तक इनकी करीब करीब तीन एम एम टी पी ए की जो क्षमता है वो बढ़कर हो सकती है, ऐसा यूबीएस का मानना है, जिस वजह से वो स्टॉक के ऊपर बुलिश हैं, ढाई सौ रुपये का टारगेट दे रहे हैं। ONGC ये भी एक ऑयल एंड गैस प्ले है जहां पे जेफरीज ने खरीदारी करने की सलाह दी है, तीन सौ नब्बे रुपए का उन्होंने टारगेट दिया है। उनका मानना है कि चुनाव के बाद जो प्राइसिंग रिफॉर्म्स पहले मोदी सरकार की ओर से रखे गए थे उनको अभी भी जारी रखा जा सकता है, यानी कि जो पॉलिसी कंटिन्यूएशन है प्राइसिंग रिफॉर्म्स को लेकर ऑयल एंड गैस सेक्टर में वो अभी भी जारी रह सकता है, जिस वजह से इस कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी, इनका जो मुनाफा है उसमें ग्रोथ आगे भी जारी रह सकती है। हाल की गिरावट के बाद जो एक अनिश्चितता बनी थी सरकार, सरकार जो नतीजे आए थे चुनाव के, उसके बाद अब एक अट्रैक्टिव एंट्री पॉइंट फिर से इस कंपनी में बनता हुआ दिख रहा है, तो दोबारा आप एंटर कर सकते हैं। दो मेन ट्रिगर्स हैं जो कि इनकी ओर से बताए गए हैं ONGC के स्टॉक के लिए। पहला है केजी बिसन में इनका जो उत्पादन बढ़ेगा वो एक ट्रिगर होगा, और दूसरा मुनाफे में बढ़ोतरी होगी, ये दूसरे ट्रिगर के तौर पर काम करेगा, इसलिए तीन सौ नब्बे के टारगेट के साथ इसमें कर सकते हैं खरीदारी। इसके अलावा ऑयल एंड गैस सेक्टर के अलावा अगर हम देखें तो Sun Pharma के ऊपर एक मैक्वेरी की रिपोर्ट आई है जिसमें आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा गया है और सोलह पचासी रुपए का टारगेट दिया गया है। उनका मानना है कि ये शेयर कंसिस्टेंट कंपाउंडर साबित हो सकता है, आगे भी बड़ी तेजी इसमें देखने को मिल सकती है। क्यों? एक तो ये इनका जो ब्रांडेड बिजनेस है उसमें ये शिफ्ट कर रहे हैं, उससे मुनाफे को ग्रोथ देखने को मिलेगी। दूसरा स्पेशलिटी और उसके साथ साथ जो इनोवेशन मेडिसिन बिजनेस है उसमें जो ग्रोथ है वो आगे भी बरकरार रह सकती है। बैलेंस शीट बहुत मजबूत है, दो अरब डॉलर से ज़्यादा की नकदी इनके पास है और हर साल एक अरब डॉलर से ज़्यादा का फ्री कैश फ्लो इनको अधिग्रहण के लिए एक अपॉर्चुनिटी कहीं ना कहीं दे रहा है। तो ये Sun Pharma के लिए पॉजिटिव है। इसके अलावा दो इनिशिएशन रिपोर्ट्स भी आई हैं। पहली है एल एंड टी फाइनेंशियल पर, जिसमें एंटीक ने इनके ऊपर कवरेज की शुरुआत करी है, दो सौ बीस रुपए का लक्ष्य दिया है। उनका कहना है कि प्रमोटर की ओर से एक नया जोश देखने को मिला है और एक ऑलराउंड लीडर के ऊपर उन्होंने अपना भरोसा जताया है, जो कि कंपनी के लिए नई ग्रोथ लेके आ सकती है। इसीलिए वो मान रहे हैं हर साल सालाना बीस परसेंट से ज़्यादा की जो एयूएम ग्रोथ है वो इस कंपनी में देखने को मिल सकती है और क्रेडिट कॉस्ट घटने पर बुनियादी रूप पे ये कंपनी कामकाज कर रही है, जो कि आने वाले समय के लिए काफ़ी बड़ा पॉजिटिव है। और आखिरी में HCC, यहाँ पे एलेरा कैपिटल की ओर से एक रिपोर्ट आई है, इन्होंने भी कवरेज की शुरुआत करी है, तिरसठ रुपए का लक्ष्य दिया है। एफ ट्वेंटी फाइव में नौ हज़ार करोड़ रुपए का इनफ्लो संभव है। हालांकि कंपनी ने दस हज़ार करोड़ का गाइडेंस दिया था, लेकिन दो साल से इनफ्लो में लगातार पंद्रह परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ देखने को मिल रही है। चौबीस से सत्ताईस के दौरान उनका मानना है कि आय और एबिटडा में बीस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिलेगी और जो ब्याज खर्च है उससे इनका जो मुनाफा है उसमें पचास परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। तो ये कुछ ब्रोकरेज रिपोर्ट्स हैं, कुछ Stocks हैं, सेक्टर्स हैं जहां पे चुनाव के बाद ब्रोकर्स काफी बुलिश नजर आ रहे हैं।